से बाहर निकलता है तो वो एक अलार्म सुनता है और लोगों को सड़कों पर भागता हुआ देखता है। फिर सारा मैथ्यू को फिर से कॉल करती है और वो उससे कहता है कि वो और उसकी माँ घर में रहे, बाहर मत निकलना। अब वो सड़क पर चल रहा होता है और पक्षियों के झुंड को बुरी तरह से उड़ते हुए देखता है और उसे पता चलता है कि ज़मीन से एक गंदी धुंध निकल रही है और जो भी उसमें सांस लेता है वो मर रहा होता है। अब वो धुंध निकलती जाती है और पूरे शहर में फैल जाती है। फिर मैथ्यू तुरंत अपने परिवार के पास भागता हुआ जाता है। एक बार अंदर जाने के बाद वो अन्ना को खिड़की के पास देखता है, इसलिए वो जल्दी से उसे वहाँ से खींच कर लेके जाता है और उसे कहता है कि ये धुंध में सांस मत लेना। और फिर वह सारा से कहता है कि उन्हें उसे वहीं छोड़ना होगा, लेकिन उसे वादा करते हैं कि वो जल्दी उसको लेने वापस आएँगे। अब धुंध हर जगह फैल जाती है और मैथ्यू और अन्ना ऊपर की ओर भागते रहते हैं। फिर वो बिल्डिंग के सबसे ऊपर अपार्टमेंट में पहुँच जाते हैं, जहाँ लूसन और कॉलेट नाम का एक बुज़ुर्ग जोड़ा रहता है। लूसन उन्हें अंदर आने देता है और मैथ्यू खिड़की की ओर दौड़ता हुआ जाता है और देखता है कि धुंध छत तक पहुंचकर रुक चुकी है। फिर मैथ्यू उनसे कोई कपड़ा माँगता है जिससे वो छेदों को बंद कर सके, जबकि अना सारा से वॉकी टॉकी से संपर्क करती रहती है और सारा उन्हें बताती है कि पूरा कमरा धुंध से भर गया है, लेकिन वो ठीक है क्योंकि वो कैप्सूल के अंदर है। अब बाद में दोनों जोड़े शहर को देखने के लिए बालकनी में जाते हैं और पूरा शहर धुंध से ढक चुका होता है, सिर्फ़ लोगों के छत दिख रहे होते हैं और क्वालिटी देखकर डर जाती है। उसका पति उसको दिलासा देता है कि उनका बेटा ठीक होगा और उसको वापस अंदर जाता है। यह मैथ्यू और अना सोच रहे होते हैं कि ये धुंध अचानक आ कहाँ से गई, कहीं ये जहरीली तो नहीं है। और तभी उनके ऊपर से दो हेलीकॉप्टर जाते हुए दिखाई देते हैं और फिर वो दोनों भी अंदर चले जाते हैं कि कहीं वो भी धुंध की वजह से इफ़ेक्ट न हो जाए। अब कैप्सूल में दिखाते हैं तो सारा अपने चारों ओर घना कोहरा देखती है। अपार्टमेंट में लूसन और कॉलेट देखते हैं कि खाने का कितना सामान पड़ा हुआ है, जबकि अना अपने फोन में कैप्सूल बैटरी को देखती रहती है। अब चार डंडी बची होती है, इसका मतलब यह है कि सारा के पास अभी भी दस घंटे की बैटरी बची हुई है। और जब वो बातचीत कर रहे होते हैं तो मैथ्यू एक दूरबीन ढूंढता है, वो उसको अपने कंधे पर लटकाता है और बालकनी से बाहर जाता है और छत पर पहुँचने के लिए एक दीवार पर चढ़ता है। अब छत पर चढ़कर वो पूरे शहर को देखता है, पूरे शहर में हर जगह धुंध होती है। फिर वो बालकनी में वापस जाता है और देखता है कि लूसन अपने फोन का इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अभी भी सिग्नल नहीं आ रहे होते हैं। उसका बेटा वहाँ से दो गली दूर में निचली मंजिल में रहता है, लेकिन लूसेन को यकीन है कि उसका बेटा अभी भी सुरक्षित है। तभी कॉलेट वहाँ आती है और कहती है कि उन्हें अपने बेटे को मिलने जाना चाहिए और तभी लूसेन उसको धुंध के बारे में याद दिलाता है कि बाहर तो देखो कैसी धुंध है, हम जाए कैसे। उसकी याददाश्त थोड़ी कमज़ोर है। फिर वो सभी अंदर चले जाते हैं। अब अना की सारा के साथ बात खत्म हो जाती है और फिर अना मैथ्यू से बाहर के हालचाल के बारे में पूछती है। वो बताता है कि उसने अभी तक कोई भी बचाव दल नहीं देखा है और यहाँ अना कैप्सूल की बैटरी को लेकर चिंतित है। इसी बीच लूसन एक पुराने रेडियो को ढूंढ कर लाता है और सभी रेडियो को देख रहे होते हैं और मैथ्यू धुंध की जाँच करने के लिए हॉल में जाता है। अब वो अपना हाथ कोरे में डालता है लेकिन उसको कुछ नहीं होता। वो अपने हाथ को सूंघता है लेकिन उसमें कोई भी सुगंध नहीं होती। अब वो वापस अंदर चला जाता है जहाँ अना उस रेडियो को ठीक करने की कोशिश कर रही होती है। फिर अना सारा को देखने जाता है लेकिन अना उससे कहती है कि वो इतने लंबे समय तक अपनी सांस को कैसे रोक पाएगा। और फिर मैथ्यू को एक उपाय सूझता है, उसे मिस्टर बेलकन और उसके ऑक्सीजन टैंक की याद आती है और मिस्टर बेलकम सिर्फ़ एक मंजिल नीचे रहता है तो वो ऑक्सीजन टैंक के पास पहुँचने तक सांस रोक सकता है और फिर सारा को देखने जा सकता है। और मैथ्यू खिड़की खोलता है और वो लुसेन से एक हथौड़ा, एक टॉर्च और टेप लेता है और धुंध में जाने से पहले एक लंबी सांस लेता है और धुंध में घुस जाता है। जब वो मिस्टर बेलकन की खिड़की के बाहर पहुँचता है वो हथौड़े से खिड़की को तोड़ता है और अंदर पहुंचकर टॉर्च से चारों ओर देखता है और सबसे पहले उसे मिस्टर बेलकन ज़मीन पर गिरे मिलते हैं और वो जल्दी से ऑक्सीजन टैंक को ढूँढने लगता है और जैसे ही उसे वो मिल जाता है वो मास्क पहनता है और टेप से छेदों को बंद कर देता है और जब उसकी पत्नी उसको पुकारती है तो वो खिड़की से बाहर झांकता है और बताता है कि वो ठीक है, चिंता मत करो। अब वो टैंक को एक बैग में डालता है और अपनी पीठ पर टांग लेता है। तभी उसे दूसरे कमरे से कुछ आवाजें सुनाई देती है और जैसे ही वो दरवाज़ा खोलता है उसमें से एक कुत्ते का बच्चा भागकर बाहर आता है और फिर मैथ्यू उस कुत्ते के बच्चे के साथ औरों को भी ज़मीन पर गिरा देता है। अब वो उस अपार्टमेंट से निकलता है और सारा को देखने जाता है जो डरी भी है। फिर मैथ्यू कैप्सूल की बैटरी बदलने से पहले उसके लिए खाना, एक टॉर्च और वॉकी टॉकी के लिए कुछ बैटरी छोड़कर जाता है और वो सारा से कहता है कि वो जल्दी उसको बचाने ज़रूर आएगा। अब ऊपर जाने के बजाय वो बाहर जाने का फैसला करता है जहाँ उसे सड़कों पर हर जगह लाशें मिलती है। वो अलग अलग कार्स की बैटरी निकाल रहा होता है तभी उसे एक सीटी सुनाई देती है और वो देखने के लिए जाता है कि वो कहाँ से आ रही है। फिर वो कुछ सैनिक लोगों को देखता है जो वहाँ से कुछ लोगों को बाहर निकाल रहे होते हैं और हर किसी ने मास्क पहना होता है। और जब वो पूछता है कि यहाँ पर क्या हो रहा है तो एक सैनिक उसको बताता है कि वो लोगों को मौन मारते लेके जा रहा है, जो एक पहाड़ वाली जगह पर है और इसलिए वहाँ धुंध नहीं पहुँच सकती। अब वो ये भी कहते हैं कि वो नहीं जानती कि कहाँ से आ रहा है और पता नहीं कहाँ तक पहुँच सकता है। फिर मैथ्यू को एक मास्क देने के बाद सैनिक उसको अपने साथ ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन मैथ्यू कहता है कि मेरा यहाँ पर परिवार है, मुझे उसकी देखभाल करनी होगी। और फिर मैथ्यू जाते जाते उनसे एक एक्स्ट्रा मास्क भी मांग लेता है। इसी बीच सारा और अना वॉकी टॉकी से बात कर रहे होते हैं। सारा अपने पिता के बारे में बहुत ही चिंतित रहती है और फिर अना उसको कहती है कि उन्हें कुछ नहीं होगा, तुम एक्सरसाइज पे ध्यान दो। और तभी मैथ्यू वापस आ जाता है और जैसे जैसे बुज़ुर्ग करीब आते हैं, वो सभी को बताता है कि उसने क्या देखा और उन्हें बताता है कि उन्हें वही रात बितानी होगी। अब वो अना से पूछता है कि क्या वो सारा को देखने जाना चाहती है, लेकिन वो कहती है कि अभी ये ठीक नहीं है क्योंकि हमारे पास ऑप्शन कम है और इसलिए हम तभी जाएँगे जब इमरजेंसी होगी। फिर बाद में रात को अना रेडियो पर काम करती है, जबकि लूसन और कॉलेट उससे सारा की बीमारी के बारे में पूछते हैं और फिर उन्हें वो पहला दिन याद आता है जब उनका परिवार बिल्डिंग में कैप्सूल के साथ रहने आते हैं। और इसी बीच मैथ्यू एक बार फिर से कोहरे की जाँच करने के लिए हॉल की सीढ़ियों के पास जाता है और देखता है कि धुंध ऊपर बढ़ रही है। वो धुंध पर नज़र रखने के लिए दीवार पर एक पॉइंट बना लेता है और फिर अंदर वापस जाता है और देखता है कि बुज़ुर्ग बिस्तर पर सोने जा रहे हैं। और अना के पूछने के बाद वो अना को बताता है कि धुंध काफ़ी बढ़ रही है और उन्हें महसूस होता है कि उनकी मदद करने कोई नहीं आएगा और ये स्थिति अब और भी ज़्यादा खराब होने वाली है। फिर मैथ्यू सो जाता है, लेकिन अना नहीं सोती, इसलिए वो सारा के पास जाने का फैसला करती है और वहाँ से जाने से पहले कैप्सूल की बैटरी को बदल देती है। मैथ्यू फिर से खुले मैदान में दौड़ते हुए एक लड़की का सपना देख रहा होता है और फिर मैथ्यू सुबह उठता है और देखता है कि अना रेडियो को अपने घर से लाए उपकरणों के साथ ठीक करने की कोशिश कर रही है और वो आखिरकार उसको ठीक कर लेती है। लेकिन सभी चैनल पर एक ही आपातकालीन रिकॉर्डिंग चल रही होती है और अचानक उन्हें बाहर एक धमाके की आवाज़ आती है। इसलिए मैथ्यू और अना छत पर जाते हैं ये देखने के लिए कि वहाँ पर हुआ क्या है। फिर दिखाते हैं कि मौन मारते पर आग लगी होती है, वहाँ से धुआँ आ रहा होता है और जब वो अपार्टमेंट में वापस आते हैं तो अना कहती है कि उन्हें चार्लोट के घर में रहने जाना चाहिए क्योंकि वो पहाड़ पर रहते हैं और सारा अपने दोस्त के साथ कैप्सूल शेयर कर सकती है। लूसेन सोचता है कि सारा अपने कैप्सूल से बाहर नहीं जा सकता, लेकिन मैथ्यू बताता है कि एक स्पेशल सूट की मदद से उसको वहाँ से जा सकता है, लेकिन वो पेरिस के बीच में एक प्रयोगशाला में है और फिर अना कहती है कि वो पहले भी प्रयोगशाला में जा चुकी है, इसलिए उसे वहाँ जाना चाहिए और मैथ्यू उसकी रक्षा करने के लिए उसके साथ जाने का फैसला करता है। वो सारा के पास अपनी योजना के बारे में बताने जाते हैं और अगर उसे किसी चीज़ की ज़रूरत पड़े तो वो लूसन के पास अपने वॉकी टॉकी से बात कर सकती है। और फिर सारा उन्हें नोई को देखने के लिए कहती है, जो पास में रहता है। अब मैथ्यू और अना सड़कों पर निकलते हैं और वो जल्दी नोई के घर के पास पहुँच जाते हैं। वो अंदर जाने वाले होते हैं कि वहाँ एक कुत्ता जाता है और उनका पीछा करना शुरू कर देता है। अब वो उससे भागने लगते हैं और गाड़ियों से बचते बचते वो गलती से एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। अना मैथ्यू के लिए आवाज़ लगाती है जिससे उसका ध्यान भटक जाता है और वो सीधे नदी में गिरता है और अना एक कार के पीछे छुप जाती है, लेकिन वो गलती से शोर कर देती है तो कुत्ता फिर से उसका पीछा करना शुरू कर देता है। अब अना बहुत ही हताश और भयभीत हो जाती है और एक बस में चढ़ जाती है और कुत्ता उसका पीछा करता ही रहता है, लेकिन तभी कुत्ता उसके पीछे एक सूटकेस में फंस जाता है जिसकी वजह से वो आगे नहीं बढ़ पाता। और अना इस बात का फ़ायदा उठाती है और बस की खिड़की से वहाँ से निकल जाती है और मैथ्यू को ढूँढने के लिए नदी के पास दौड़ती हुई जाती है और उसे मैथ्यू कहीं नज़र नहीं आता, इसलिए वो सड़क पर उसको ढूंढती रहती है। तभी मैथ्यू तैरकर सीढ़ियों के पास जाता है, जबकि अना शहर का नक्शा देख रही होती है। मैथ्यू अपनी गिरी जैकेट उतारता है और ज़मीन पर पड़े एक शरीर से सूखी जैकेट निकालकर पहन लेता है। वो ये भी देखता है कि एक गिरी हुई वैन के अंदर एक सूट पड़ा हुआ है जो आगे काम आ सकता है। अना फिर आखिरकार लैब तक पहुँच जाती है और वो जैसे ही अंदर जाने लगती है उसे मैथ्यू दिख जाता है जो उसकी ओर दौड़ता हुआ रहा होता है। अब एक दूसरे को चेक करने के बाद वो अंदर जाते हैं और इसी बीच सारा वॉकी टॉकी के माध्यम से लुसेन से बात करती है। अब लैब के अंदर उन्हें वहाँ और भी लाशें दिखती है और एक कमरे में थोड़ा आग भी लगी होती है, लेकिन वो तब तक चलते रहते हैं जब तक उन्हें सूट नहीं मिल जाता और सूट मिलते ही वो उसको वहाँ से लेकर निकल रहे होते हैं। वो फिर से आग वाले कमरे से गुजरते हैं, लेकिन इस बार वहाँ एक धमाका हो जाता है और धमाके की वजह से वो दीवार की तरफ़ चले जाते हैं और बड़ी कोशिश के बाद वो बच जाते हैं, लेकिन मैथ्यू के शरीर पर आग लग जाती है। तभी अना वहाँ पर आग बुझाने के लिए कुछ ढूंढ रही होती है और उसको बुझा भी लेती है और जब वो अपने पति की जाँच करती है तो उसे पता चलता है कि उसे सांस लेने में परेशानी हो रही है। उसे ये भी पता लग जाता है कि ये हो क्यों रहा है।
धमाके से उसके ऑक्सीजन टैंक की ट्यूब टूट जाती है और मैथ्यू अपना मास्क उतार देता है और अना उसके साथ अपना ऑक्सीजन बांटना शुरू कर देती है और वो ऊपर की तरफ़ एक कमरा खोजने जाते हैं जहाँ अभी तक धुंध न पहुँची हो। फिर वो एक कमरे में पहुँचते हैं तो उन्हें पता चलता है कि मैथ्यू के शरीर का हिस्सा काफ़ी जल चुका है, इसलिए जब वो अपनी जैकेट उतारता है तो उस पर थोड़ा पानी फेंकता है और फिर अना दवाई ढूँढने जाती है और जब उसे वो मिल जाती है तो वो मैथ्यू के पास वापस आकर उसकी मरहम पट्टी करती है। और जब जाने का समय आता है, उन्हें पता चलता है कि टैंक में इतना ऑक्सीजन नहीं बचा है कि वो दोनों वापस जा सके। और फिर मैथ्यू अना को कहता है, तुम चले जाओ, मैं यहाँ पर कोई रास्ता ढूंढ लूँगा और छत पर बचा रहूँगा। और पहले तो अना मना करती है, लेकिन फिर मैथ्यू उसको समझाता है कि सारा को तुम्हारी ज़रूरत है। और फिर दोनों अलग होने से पहले किस करते हैं। और फिर जब अना सड़कों पर सूटकेस लिए भाग रही होती है, मैथ्यू छतों के माध्यम से अपना रास्ता बना लेता है और अना के टैंक में ऑक्सीजन खत्म हो जाती है, इसलिए वो बिल्डिंग में जाने से पहले अपना मास्क उतार देती है और लूसन के घर में लौटने तक वो किसी तरह से अपनी सांस को रोके रखती है। अब वहाँ उसको पता चलता है कि धमाके की वजह से सूटकेस के अंदर सभी कुछ सिस्टम खराब हो गया है और इसी दौरान मैथ्यू को एक छत पर पहुंचकर सामान और एक रस्सी मिलती है और रस्सी को परखने के लिए वो उस पर एक झटका देता है और फिर उस पर चढ़कर एक पार्किंग की छत पर पहुँच जाता है। वहाँ उसे बैग पड़े हुए दिखते हैं और खून के निशान मिलते हैं। अब उन खून के निशानों का पीछा करता है और उसे वहाँ एक पुलिस वाले की लाश मिलती है। अब वो बिल्डिंग में जाता है और उसे वहाँ एक ऑक्सीजन टैंक और एक बंदूक मिलती है। फिर वो अपने लिए उस टैंक को लेता है और जैसे वहाँ से जाने लगता है तो एक पुलिस वाला आता है और उसको बताता है कि धुंध हर घंटे तेज़ी से बढ़ रही है और फिर पुलिस वाला उसको मारने के लिए अपनी बंदूक निकालता है, जैसे उसने दूसरे पुलिस वाले के साथ किया था। लेकिन मैथ्यू मास्क पहन लेता है और उसे छत के किनारे से धक्का दे देता है और फिर वो दोनों कार के ऊपर गिरते हैं और पुलिस वाला अपनी बंदूक तक पहुँचने के लिए मैथ्यू से दूर जाने की कोशिश करता है, लेकिन मैथ्यू उसे पीछे से पकड़ लेता है और तब तक नहीं छोड़ता जब तक धुंध का असर उस पर नहीं पड़ जाता। अब अपार्टमेंट में दिखाते हैं, सारा और अना वॉकी टॉकी की मदद से एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और फिर सारा पूछती है कि क्या हम मर जाएँगे, क्या ये चीज़ें ऐसे खत्म हो जाएँगी? और तभी अना बताती है कि वो एक साइंटिस्ट है, इसलिए वो विश्वास नहीं कर सकती कि ये धुंध कोई दिव्य या जादू है, ये ज़रूर किसी चीज़ का रिएक्शन होना चाहिए। वो बातें कर रहे होते हैं कि तभी अना के फ़ोन में आता है कि वहाँ पर बैटरी खत्म होने वाली है। फिर मैथ्यू सड़क पर दौड़ रहा होता है और अना कैप्सूल की बैटरी बदलने के लिए तैयार हो जाती है और पता चलता है कि कैप्सूल की बैटरी दस मिनट में खत्म होने वाली है। और फिर लूसन कहता है कि वो बैटरी बदलने के लिए जा सकता है क्योंकि वो सोचता है कि वो एक आदमी है और उसकी उम्र ज़्यादा है, तो अगर उसको कुछ हो भी जाता है तो कोई बात नहीं। लेकिन अना मना कर देती है। अब सारा के साथ एक और छोटी सी बातचीत के बाद अना अपार्टमेंट से बाहर निकलती है और सारा के पास पहुँच जाती है जिसकी बैटरी ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है। अब सारा देखती है कि उसकी माँ ने मास्क नहीं पहना है और उसके लिए बड़ी चिंतित होती है, लेकिन अना सिर्फ़ कैप्सूल की बैटरी को बदलने पर ध्यान देती है। जैसे ही वो बैटरी बदल लेती है तो वो भागते वहाँ से बाहर निकल जाती है। अब कुछ देर बाद मैथ्यू वहाँ आता है और सारा उसे बताती है कि यहाँ पर क्या हुआ था। अब उसकी बात सुनकर वो ऊपर की ओर भागता है और अना को सीढ़ियों पर गिरा हुआ पाता है। सारा उसको रोते हुए सुनती है और अपार्टमेंट में पहुँचते ही उसे वापस वॉकी टॉकी पर बुलाती है। वो बालकनी में जाता है और उसे अना के बारे में बताता है। फिर कुछ देर बाद लूसन और कॉलेट अपार्टमेंट में टाइम पास कर रहे होते हैं कि तभी पेरिस में भूकंप आ जाता है। मैथ्यू बालकनी में जाता है और देखता है कि धुंध उनके अपार्टमेंट तक पहुँच रही है और अब वो ज़्यादा देर वहाँ नहीं रुक सकते। और फिर उसे वाला सूट याद आता है जो उसने वैन के पास देखा था और वो सारा के लिए उस सूट को ले जाने की तैयारी करता है। वो लूसेन और उसकी पत्नी के लिए ऑक्सीजन लाने जा रहा होता है, लेकिन लूसेन उसे मना कर देता है और कहता है कि उसने और उसकी पत्नी ने बहुत ही अच्छी ज़िंदगी जी है, लेकिन वो अपने बेटे के बिना इस ज़िंदगी को और नहीं जीना चाहेंगे, इसलिए वो कहता है कि वो अपार्टमेंट में ही रुकेंगे। फिर कुछ देर बाद वो वहाँ से निकलता है और सारा के पास जाता है, लेकिन उसको बताता नहीं कि वो जा रहा है और सारा गुस्सा हो जाती है क्योंकि उसे लगता है कि वो भी उसकी माँ की तरह मारे जाएँगे। लेकिन मैथ्यू उससे कहता है कि सिर्फ़ यही एक तरीका है और वो वादा करता है कि वो ज़रूर वापस आएगा। अब अपार्टमेंट में लूसेन और उसकी पत्नी बेड पर एक दूसरे के साथ हाथ पकड़कर रहते हैं और एक दूसरे से कहते हैं कि उन्होंने बहुत ही अच्छी ज़िंदगी बिताई है और वो हमेशा साथ रहेंगे।
और उसके बाद वो अपनी आँखें बंद कर लेते हैं और धुंध उनके कमरे में आ जाती है। अब बाहर दिखाते हैं तो मैथ्यू जल्दी उस सूट को ढूंढ लेता है और सूट लाने के बाद वो घर की तरफ़ वापस लौटता है और रास्ते में उसे चाबियों के साथ एक स्कूटर मिलता है। इसलिए वो उस स्कूटर में जाने का फैसला करता है। लेकिन जैसे ही वो बिल्डिंग के पास पहुँचता है, अचानक से एक लड़का उसके सामने आ जाता है और मैथ्यू उसको बचाने के लिए अचानक मुड़ता है और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। अब कैप्सूल में सारा मैथ्यू को वॉकी टॉकी से कॉल करने की कोशिश करती है, लेकिन इससे कोई फ़ायदा नहीं होता। तभी एक रहस्यमय व्यक्ति उनके सामने आता है और सड़क पर मैथ्यू धीरे धीरे होश में आता है और देखता है कि उसके सर पर काफ़ी चोट आई हुई है। वो सूट और वॉकी टॉकी को उठाता है और अपनी बेटी को संपर्क करने की कोशिश करता है। वो कुछ दूर जाता है, लेकिन चोट के दर्द की वजह से वो ज़्यादा दूर तक नहीं जा पाता और वो किसी तरह से खड़ा ही रहता है और अपनी तरफ़ दो परछाइयों को आते हुए देखता है। वो सारा और नोई होते हैं। सारा भागते हुए मैथ्यू की तरफ़ आती है और अपने पिता को पहली बार गले लगाती है। अब आखिरकार मैथ्यू अपने बेटे को गले लगा ही लेता है और सारा बताती है कि नोई इसको लेने आया था क्योंकि धुंध का असर युवाओं पर नहीं होता। मैथ्यू ये सुनकर बहुत ही ज़्यादा खुश होता है और सारा के सर पर किस करने के लिए वो एक सेकंड के लिए अपना मास्क उतार देता है और उसे फिर गले लगा लेता है। मैथ्यू उससे कहता है कि आखिरकार वो अब आज़ाद है। फिर से आखिरी बार वही सपना दिखाया जाता है, लेकिन इस बार साफ़ दिखता है कि वो सारा है और उसके साथ नोई और उसके दोस्त होते हैं। मैथ्यू उठ जाता है और हमें दिखाते हैं कि कुछ समय बीत चुका होता है और चीज़ें बदल चुकी होती है। अब मैथ्यू कैप्सूल में रह रहा होता है और सारा बाहर उसका ध्यान रख रही होती है और उसके साथ वॉकी टॉकी पर बात करती रहती है। और दोस्तों, यहाँ पर ये।